जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। Defence Update BHArat पर आपका स्वागत है। सो फ्रेंड्स, हमारे भारत के राफेल 4.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट चीनी और Pakistan को रक्षा मुद्रा में बदलाव का संकेत देता है। जी हाँ, सो फ्रेंड्स, सूत्रों के अनुसार March में भारतीय वायुसेना के Rafale fighter jet ने 60 किमी range Hammer air to ground modular weapon हथियार का सक्सेसफुल परीक्षण किया है। और यह राफेल एयरक्राफ्ट जिसमें मल्टी रोल के आगमन के मद्देनजर चीन और Pakistan दोनों की air defence posture वायु रक्षा मुद्रा बदल गई है, जो कि परिचित लोगों के अनुसार। और फ्रेंड्स, ध्यान रखें कि South Asia में लड़ाकू मामले पर Hammer मिसाइल ने परीक्षण स्थान पर अपने लक्ष्य पर एक bunker busting vertical hit create किया है। और South Block शीर्ष अधिकारियों के अनुसार भारत ने अपने एडवांस्ड लड़ाकू 4.5 जनरेशन Rafale squadron को Ambala एयरबेस पर तैनात किया है, जो कि China को टारगेट करने के लिए ये किया गया है। और चीन अपना आधा अधूरा J-20 स्टील्थ एयरक्राफ्ट को Tibet और Xinjiang एयरबेस में राफेल लड़ाकू के स्पष्ट और वर्तमान खतरे से निपटने के लिए अपने चीनी आयात JF-17 लड़ाकू को आगे के ठिकानों में स्थानांतरित कर दिया है। क्या लगता है अब शेर की दौड़ में बकरी भी भागेंगे? जी हाँ, क्योंकि अभी तक Pakistan अपने देश से पोलियो को निवारण नहीं कर पाया है और हमारे भारत के तरफ से हर साल पाकिस्तानी मेडिकल इंडस्ट्री को पोलियो मेडिसिन प्रोवाइड किया जाता है। हालांकि China का ये कहना है कि J-20 aircraft USA America के F-22 और F-35 के बाद तीसरी third operational fifth generation aircraft है, लेकिन अमेरिकियों के द्वारा विकसित वास्तविक fifth generation aircraft के पास एक ऐसा कार्नर सेक्शन नहीं है जो एयरक्राफ्ट के आगे के क्रॉस सेक्शन को कम करता है। मतलब यहाँ पर F-22 और F-35 के कार्नर सेक्शन J-20 से बिल्कुल ही अलग होता है। मतलब fifth जनरेशन के लिए ये टेक्नोलॉजी मैच नहीं करता है। और फ्रेंड्स, ये बात हम नहीं कह रहे हैं, ये अमेरिकी अधिकारी की बयान है। और चीनी J-20 में राफेल के रूप में एक ही कानाड है, जिसे Indian air force 4.5 generation fighter aircraft कहता है। चीन और Pakistan वायु मुद्रा एयर पोस्चर में Indian Air Force के राफेल एयरक्राफ्ट को शामिल करने के साथ एक बदलाव भी हुआ है, क्योंकि जो खतरनाक Meteor air to air missile इसके साथ आ गया है, जिसके टारगेट रेंज लक्ष्य सीमा किसी भी मिसाइल से बेहतर और परे है। और हमारे तीन सेनाओं में ये मिसाइल को उपयोग किया जाता है। और 500 किमी से अधिक की दूरी के साथ हमार और Scalp air launch cruise missile सुनिश्चित करती है कि एनिमी शत्रु विरोधी को कोई प्रारंभिक चेतावनी नहीं देगी, क्योंकि ये दोनों वेपन, ये दोनों हथियारों, ये दोनों मिसाइल को भारत क्षेत्र के भीतर और दृश्य सीमा से परे लॉन्च किया जा सकता है। मतलब Indian territory and beyond visual range से ये दोनों मिसाइल को राफेल एयरक्राफ्ट के जरिए फायर किया जा सकता है और एनिमी को किसी भी टाइम में जवाब दिया जा सकता है। और यहाँ पर हर रोज इसी तरह लेटेस्ट डिफेंस अपडेट देखने के लिए Defence Update Bharat को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाइए, ऑल पर प्रेस कीजिए। और अंत में Pakistan को छोड़िए, China को यह पता है कि ये जरूर पता है उसे Rafale 4.5 generation aircraft father of the J-20, जी हाँ, और पुराना खिलाड़ी है, फिफ्थ जनरेशन एवियोनिक्स से लेस और J-20 को आसानी से डिटेक्ट और टारगेट कर सकता है। नहीं तो क्यों अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में मार्स मंगल को रीच करने वाला देश भारत ये Rafale aircraft China के खिलाफ Ambala एयरबेस पर तैनात किया है। क्योंकि टेक्नोलॉजी क्या होता है और इसे कैसे व्यवहार करते हैं आजकल अच्छी तरीके से हम भारतीयों ने जान गए हैं, जिसके लिए राफेल एयरक्राफ्ट का नाम सुनते ही China और Pakistan के हुलिया टाइट हो जाता है। सो फ्रेंड्स, ये था टॉपिक। आशा करता हूँ ये टॉपिक आपको जरूर अच्छा लगा होगा। एक बड़ा थम्स अप दीजिए, Defence Update Bharat को सब्सक्राइब कीजिए, हाँ कमेंट कीजिए। जय हिंद, जय भारत।